हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप अपनी साइट पर Tiles का यूज़ कर रहे हैं और Tiles आपने ग्रुप देके लगाई है, यानी कि स्पेसर यूज़ किया है आपने और उसमें ग्रुप आपने छोड़े हुए हैं, तो आपको करनी होती है Epoxy. अब लेकिन Epoxy करने का एक सही तरीका क्या होता है, कैसे हमें करनी चाहिए, कौन सा गलत तरीका हमें नहीं अपनाना चाहिए, क्या गलतियाँ अक्सर साइट पर हो जाती हैं, और एक अगर आप Epoxy यूज़ कर रहे हो तो वो कितना एरिया कवर कर लेगी, 1 kg epoxy use कर रहे हो, कौन सी कंपनी का हमें केमिकल यूज़ करना चाहिए। तो ये सभी डाउट लोगों के माइंड में हमेशा बने रहते हैं जब आप Epoxy कराते हो। तो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा एंड तक देखना। वीडियो थोड़ी बड़ी होगी उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैं आपको एक एक डिटेल देने वाला हूँ, तो कहीं ना कहीं वीडियो तो थोड़ी बड़ी होगी होगी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे कि आप जब Epoxy का यूज़ करते हो तो उससे पहले आपको जानना जरूरी ये है कि हमें Tiles ग्रुप देकर लगानी ही क्यों है, हमें स्पेसर ही क्यों देने हैं Tiles में, हम बिना उसके भी तो लगा सकते हैं। तो देखो ग्रुप देके Tiles लगाने का एक अपना अलग फ़ायदा है, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो Tiles आप चाहे रूम में लगाओ या छत में लगाओ या दीवार में लगाओ, आपने एक चीज़ देखी होगी कि कुछ समय के बाद Tiles या तो टूट जाती है, छुटके गिर जाती है, तो बहुत सी चीज़ें होती हैं, कोई भारी सामान गिरने की वजह से भी टूट जाती हैं। अब होता क्या है ना कि जब अगर आपने ग्रुप दे के Tiles लगाई हैं तो जो Tiles ख़राब हुई है उसको आप ईजिली निकाल सकते हो बिना किसी दूसरी Tiles को नुकसान पहुंचाए, तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है। और इनमें जो एडेसिवनेस आती है, यानी कि पकड़ जो Tiles की काफ़ी चारों तरफ से जो आप उसमें Epoxy डालोगे तो वो हर Tiles में एक अच्छी बॉन्डिंग बन जाती है, तो कोई दिक्कत भी नहीं होगी। अगर मान लो कोई आपकी छत की Tiles है, आप फ्लोर में Tiles लगा रहे हो कहीं भी, आपने अगर ग्रुप दिया नहीं है और आपने बस सिर्फ Tiles टू Tiles ऐसी जॉइंट कर दिया है, तो जो हमारा स्पेसर रहता है या कह सकते हैं जो जॉइंट रहता है एक Tiles और दूसरे Tiles के बीच में, उस Tiles में पानी जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। और ये हुआ है कि आप अगर Tiles में ग्रुप दे के नहीं लगाते हो तो Tiles आप कहीं भी लगाओ अंदर पानी चला ही जाता है, तो उससे भी हम काफ़ी हद तक छुटकारा पाते हैं। तो ये चीज़ें भी काफ़ी ठीक है। और अगर हम बात करें, जैसे मान लो कि आप अगर स्पेसर दे रहे हो तो कितने mm का स्पेसर दे सकते हो। देखो ये Tiles की साइज़ पे भी डिपेंड करता है कितने बाई कितने की Tiles है। आजकल बहुत बड़े बड़े Tiles भी आती हैं, बट फिर भी 3 mm का 4 mm का स्पेसर जो होता है वो एक नॉर्मल है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं गलती को बहुत से लोग क्या करते हैं, जैसे कि मान लो कि वो Epoxy तो लगाते हैं बट उसको उससे पहले सफाई नहीं करते अच्छे तरीके से, बस ईजिली ऐसी एक दो बार पानी मारा। ये आपको अपने ठेकेदार से भी बोलना है और ध्यान रखना है, लेबर ऐसी करती है कभी कभी, आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है जिस भी सरफेस पे आप करना चाह रहे हो जहाँ भी, वो अच्छे से क्लीन कर लेना है। उनकी जो आपने ग्रुप दिए उसमें किसी भी तरह की धूल मिट्टी कचरा नहीं होना चाहिए। अगर वो रहा तो आप कितनी भी अच्छी Epoxy यूज़ करो आगे प्रॉब्लम करी जाएगी, क्योंकि वो एडहेसिव या कह सकते हैं पकड़ नहीं बना पाएगी, तो वो साफ करना है। अभी हम बात कर लेते हैं, ठीक है, कि हमें जो केमिकल यूज़ करना है वो कौन सा केमिकल और कैसे यूज़ करना है। देखो पहले मैं आपको बता दूँ ये कोई वीडियो प्रमोशन नहीं है, ठीक है। ये यहाँ पे क्या हुआ है कि मैंने काफ़ी ज़्यादा इस केमिकल को यूज़ किया है, मतलब 4-5 बार यूज़ किया है, तो इसलिए यहाँ भी यूज़ हो रहा है, तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो आपको बना देता हूँ।
तो यहाँ पे जो केमिकल यूज़ हो रहा है वो MYK Laticrete SP 100 use हो रहा है। इसमें 3 कंपोनेंट होते हैं, जिसमें 2 लिक्विड होते हैं और एक पाउडर होता है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या काम होता है और कौन कौन से होते हैं, जिससे आप अच्छे से समझ पाएँ। पहले यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि इसमें कई तरह के कलर आपको देखने को मिलेंगे पाउडर के फॉर्म में। आप चाहें तो ब्लैक ले सकते हैं, वाइट ले सकते हैं, ग्रे ले सकते हैं, मतलब कई सारे कलर, मतलब जितने आपको कलर की रिक्वायरमेंट होगी I think उतने आपको कलर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर पहला फ़ायदा ये हो जाता है कि आप कोई सी भी कलर की Epoxy पाउडर ले सकते हो। जब आप यहाँ पे अगर मैं और चीज़ की बात करूँ तो ये सामने जो दिख रहा है ये पाउडर है, इसको मिक्स करना होता है। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। जैसे मैंने बोला कि लिक्विड में भी कुछ आते हैं इसके, तो इसमें part A, part B, part C के तौर पे होते हैं। तो पहले अगर हम यहाँ पे देखें तो ये पार्ट बी है जिसमें रेशन है, ठीक है, ये लिक्विड में आएगा आपको। और साथ ही अगर हम और चीज़ की बात करें तो एक पार्ट जो ए रहता है वो रहता है हार्डनर, ठीक है। ये दोनों क्या होते हैं, इसमें एडिशनेशन पकड़ काफ़ी ज़्यादा बनाते हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें तो ये होता है हमारा पाउडर। ये तीनों कंपोनेंट को मिक्स किया जाता है और उसके बाद ही हमें एक पेस्ट बनाना होता है। आपको ध्यान ये रखना है कि पेस्ट आपको इस तरीके से बनाना है कि किसी भी तरह की उसमें एयर ना रहनी चाहिए। जैसे आप एक पेस्ट पुट्टी के लिए करते हो उसी तरीके से मिक्स करना है। और उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से बन के आपको दिखाई देगा और कैसे यूज़ करना है। देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो आप देख रहे हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और ये इस तरीके से हो जाएगा जैसे कि कोई पेस्ट बन गया है। यही ध्यान रखना है, मिक्स काफ़ी अच्छे से करना है, ऐसा नहीं कि रैंडमली बस 2-4 बार मिक्स किया, बहुत अच्छे से मिक्स करना है। जितना अच्छे से आप मिक्स करोगे उतने अच्छे से यहाँ पे पकड़ काफ़ी अच्छी बनेगी। तो इसमें क्या रहता है कि यहाँ पे तो हो गया कि कैसे मिक्स करना है। उसके बाद अगर हम बात करें तो कितना एरिया ये कवर कर लेती है। देखो 1 किलो Epoxy एक अराउंड मैं आपको एरिया बताता हूँ, क्योंकि डिपेंड करेगा कि आपने Tiles की मोटाई कितनी है मतलब, और उसकी Epoxy का उसकी स्पेसर का आपने साइज़ क्या रखा है, तो उस पर डिपेंड करेगा। लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ 50 से 60 स्क्वायर फीट एरिया जो है वो 1 किलो या 1 kg epoxy cover कर लेती है। तो ये तो आपको आइडिया हो गया होगा कि इतना एरिया कवर हो जाएगा। अभी हम बात कर लेते हैं कि जैसे मान लो कि कॉस्ट की बात करें तो इसमें जो पूरा बकेट आती है, एक पूरा मतलब किट आती है जो कि 5 kg की होती है और कहीं ना कहीं देखा जाए तो वो 3300 से 3500 के बीच में आपको मिल जाएगी, जैसे मैंने बोला। और एरिया आप उस हिसाब से निकाल सकते हैं कितना कवर कर लेगी। मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि आपको Epoxy यूज़ करनी चाहिए Tiles में, वाइट सीमेंट यूज़ नहीं करना चाहिए। कुछ लोग वाइट सीमेंट करते हैं और वो प्रॉब्लम करता है। वाइट सीमेंट कभी भी आप यूज़ करोगे तो वो कभी भी लॉन्ग समय तक नहीं टिका रहेगा और जैसे मैंने बोला पानी की प्रॉब्लम, आपको लीकेज की प्रॉब्लम उसमें होगी होगी। इसमें गारंटी रहती है 10 साल, 15 साल, 20 साल तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये क्लेम करते हैं, ये दावा देते हैं कि इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी चाहें तो आप कंपनी कोई भी यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरह की। तो इस Complete वीडियो में अगर आपने कुछ सीखा है तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट में जरूर बताना वीडियो कैसी लगी और हमारे चैनल पे हमें सब्सक्राइब जरूर करिए, फॉलो करिए, ताकि हम जो भी वीडियो लेकर आएँ उसके लिए हमें मोटिवेशन मिले और चैनल पे विजिट जरूर करना। Thank you.